सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रैक्टिस जो एग्ज़ाम के लिए है वो बहुत अच्छे से चल रही होंगी। तो आज हम इसमें राजनीति विज्ञान के दो चैप्टर और देखेंगे। तो इसमें हमें आइडिया ये लग जाता है कि किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, जैसे पहले कुसुम मैम ने आपको बता रखा है, तो उसी तरह से हम इसको देखेंगे कि क्या किस टाइप के क्वेश्चन पूछ रखे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट देखो आप, सत्ता की साझेदारी में फर्स्ट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो एक एक नंबर के क्वेश्चन अगर आप रीड कर रहे हो तो काफ़ी इसमें हेल्प हो जाती है। अगर आप लॉन्ग कर रहे हो तो लॉन्ग से शॉर्ट निकलते हैं, ठीक है। अगर आप एक बड़ा या श्रीलंका के जैसे इसमें क्वेश्चन आंसर सारे पूछे हुए हैं, तो एक बड़ा क्वेश्चन आप अगर पढ़ोगे तो उसी में से दो तीन आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हो पहले क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बोर्ड का एग्ज़ाम बहुत हार्ड होता है या जैसे लोग डराते हैं, ठीक है, तो वैसा नहीं होता, बिल्कुल ईजी होता है, ठीक है। अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आप बिल्कुल अच्छा करके आओगे, ठीक है। तैयारी अगर आपकी कम भी है तो भी आप अच्छा करके आओगे, क्योंकि अगर आपको कुछ नहीं भी आता, ठीक है, तो आप अगर बना के भी लिख के आ रहे हो या आपको थोड़ा सा आइडिया है तो वो काफ़ी बेहतर हो जाती है चीज़ें, ठीक है। तो देखो पहले ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। तो लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार का अंग क्या है, ठीक है। तो विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पहले आते हैं। फिर आप देखोगे ऐसे ही जैसे श्रीलंका के कितने सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। श्रीलंका की आबादी में सबसे बड़ा हिस्सा का प्रमुख की प्रमुख किस प्रमुख सामाजिक समूह का है, ठीक है, तो सिंहली, ठीक है। तो लैंग्वेज जो वहाँ की है, आबादी है, ठीक है, जो क्या बोलते हैं, क्या करते हैं, ठीक है। अगर आप एक ही क्वेश्चन जैसे यूट्यूब पे बहुत वीडियो होती हैं, ठीक है, या आप मॉडल टेस्ट पेपर से पढ़ रहे हो तो काफ़ी आपको नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। आप देखो किस चीज़ का जिसमें पल्ला इसका भारी है, ठीक है। जैसे श्रीलंका के क्वेश्चन है इसमें आठ दस, तो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक है। सबसे बेस्ट होता है प्रीवियस ईयर का। अगर आप प्रीवियस ईयर देख रहे हो और टाइप समझ रहे हो कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, तो उस टाइप के पढ़ोगे तो ज़्यादा आपको फ़ायदा देगा, ठीक है, बजाय कि आप दूसरा या कुछ और ही पढ़ रहे हो, ठीक है, तो वो फ़ायदा नहीं देगा इतना, ठीक है। जैसे श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ, ठीक है, तो श्रीलंका के इसमें देखो चार पाँच क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको। तो इसी तरह आप अगर पढ़ोगे, ठीक है, या लॉन्ग क्वेश्चन एक पढ़ लोगे तो उसमें काफ़ी ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो चार फरवरी नाइनटीन फोर्टी एट, ठीक है, अड़तालीस सैंतालीस हमारे बाद एक साल बाद श्रीलंका आज़ाद हुआ, ठीक है। उसके बाद ये देखो एक एक नंबर के दूसरे आ जाते हैं, जैसे कि सरकार में तीन अंगों में शक्तियों का विभाजन किस सिद्धांत के अंतर्गत किया गया है। देखो पहले भी काफ़ी इसमें से क्वेश्चन नीचे हैं जो पूछे हुए हैं, ठीक है। तो सत्ता के बंटवारे के सिद्धांत के अंतर्गत, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी अगर आप पढ़ रहे हो, देखो इसमें भी श्रीलंका के कितने आ गए, श्रीलंका स्वतंत्र कब हुआ, कब बना, ठीक है, ऐसे ही जैसे हमने ऊपर अभी देखा। तो इसमें अगर आप एक लॉन्ग क्वेश्चन आगे जो आएंगे वो पढ़ लेते हो तो काफ़ी बेनिफिट होगा, ठीक है। स्कूल में क्या होता है कि आपको रिवीजन पेपर भी बोलते हैं टीचर्स कि आप लो या वो करो, ठीक है। तो रिवीजन पेपर में मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितना आप मतलब एक जैसे क्वेश्चन होएगा, ठीक है, जैसे श्रीलंका के चार बन रहे हैं, तो एक लॉन्ग पढ़ोगे और इंटरेस्ट से पढ़ोगे तो वो काफ़ी बेनिफिट होएगा आपको, ठीक है, उससे कि आप जाओगे वहाँ, अगर श्रीलंका कुछ और भी पूछा है और आपने कुछ और लाइन भी देखी है तो उससे भी आप बना के लिख सकते हो, ठीक है।
तो आप वीडियो ये पाउस कर लेना और पढ़ लेना, ठीक है, किस हिसाब से क्वेश्चन पूछ रहा है, और इससे आइडिया लो कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं और आपको आगे किस टाइप के करने हैं, ठीक है। तो जैसे कि देखो ये फिलिंग the blanks type आ गए। तो श्रीलंका की सिंहली सरकार ने डैश धर्म को संरक्षण प्रदान करने के लिए कानून बनाया। तो नीचे देखो सारे मतलब आपको ऑप्शन भी मिल रखे हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। अब देखो हर पोर्शन में इसमें श्रीलंका का क्वेश्चन मिल ही रहा है आपको, ठीक है। तो श्रीलंका का क्वेश्चन मिल रहा है, इसका मतलब है श्रीलंका पे इन्होंने जोर दे रखा है, मतलब जिस टाइप का मतलब आप देख सकते हो किस टाइप का लेसन है, ठीक है, किसमें किस टाइप के क्वेश्चन का ज़्यादा वेटेज है, ठीक है। तो उस टाइप के क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है। तो नीचे देखो फिर very short answer type question आ गए हैं, ठीक है। लोकतंत्र में सरकार के तीन अंग कौन से हैं, ये वही जो फर्स्ट में हमने देखा था, ठीक है, उपरोक्त सभी लिखा हुआ था जिसका, तो ऐसे हैं, ठीक है। लोकतंत्र के तीन अंग विधायिका, ठीक है, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो 2017 में नीचे पूछा हुआ है, ठीक है। तो इससे हमें क्या मिलता है पता, मतलब लगता है कि क्या बेस है, ठीक है, क्या एग्जामिनर पूछने वाला है। तो ये सब आप पढ़ोगे, ठीक है, समझोगे कि किस तरह का पूछ रहा है। जैसे श्रीलंका ने सिंहली भाषा को कब राजभाषा घोषित करा, जो कि वहाँ लैंग्वेज थी, ठीक है, काफ़ी पहले से उनकी चली आ रही है, ठीक है। 1956 में श्रीलंका सरकार ने कानून बनाकर सिंहली को एकमात्र राजभाषा घोषित कर दिया। इसमें आगे देखो ये थोड़ा पता नहीं लग रहा है, इसमें तमिल भी की शुरू शुरू हुआ शायद, ऐसा कुछ है ना। तो ये देखो, तो इसमें श्रीलंका, जैसे अभी एक चैप्टर है इसमें 90 परसेंट मेरे को लगता है श्रीलंका और बेल्जियम ही लिखा हुआ है ना। तो इसमें आप लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ो, उसमें से सारे शॉर्ट निकल जाएंगे, ठीक है। तो आगे देखो श्रीलंका में गृह युद्ध के क्या कारण थे, ठीक है। श्रीलंका में गृह युद्ध के निम्नलिखित कारण थे। श्रीलंका में सिंहलियों को सरकारी नौकरियां तथा विश्वविद्यालयों में प्राथमिकता दी जा रही थी, ठीक है। तो इस तरह से आप टाइप ले सकते हो, ठीक है। जैसे गृह युद्ध आ गया तो इसमें आप पढ़ोगे कि क्या क्या कारण थे, ठीक है, उससे ही शॉर्ट निकल जाएंगे, उससे ही एक एक नंबर वाले ऑब्जेक्टिव टाइप सारे निकल जाएंगे, ठीक है। तो श्रीलंका की जटिल जातीय बुन-, बुनावट से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है ये, ठीक है। तो आप देख सकते हो जैसे श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद का संक्षेप में वर्णन करना है, ठीक है। मेन होता है कि टाइम आप किस तरह से अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, अपने एग्जाम में। ऐसा नहीं है कि मतलब आप बड़े ही पहले लेके बैठ गए हो या वो है, शॉर्ट अगर आप करोगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है, बजाय कि आप बड़े पे छलांग मारो। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। तो जैसे श्रीलंका का है, ठीक है, सत्ता की साझेदारी, तो यहाँ पे दूसरा हमने चैप्टर का ये है संघवाद, ठीक है। जैसे बेल्जियम में निम्नलिखित में से किस प्रकार का शासन प्रणाली है, ठीक है, तो संघात्मक। तो बेल्जियम का पूछा इसने, भारत में वर्तमान में किस गठबंधन की सरकार कार्यरत है, ठीक है, तो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन, ठीक है। कुछ तो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो जीके के टाइप होते हैं, मतलब आपको जनरल नॉलेज पता है अगर तो वैसे भी हो जाएगा, ठीक है। तो देखो जैसे ये था, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है, ठीक है, तो आठ है। ये अब जिसको जो नहीं भी पढ़ता, ठीक है, उसको भी एक तरह से पता होगा, ठीक है, या बाहर सुन लेता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो इतने हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछता एग्जामिनर, ठीक है, जो नॉर्मल होते हैं वैसे पूछता है। बाकी अगर आप थोड़ा भी पढ़ के जाओगे, ठीक है, तैयारी करके जाओगे अच्छे से तो तो बेशक मार्क्स अच्छे लाओगे। बट अगर आपको ऐसा है कि कम पढ़ा है या जो भी है थोड़ा बहुत पढ़ा है तो उसमें थोड़ा दिक्कत हो सकती है, ठीक है। बाकी अगर आप लॉन्ग पढ़ जाओगे दो तीन, अगर आप पे टाइम की कमी है तो उससे ही निकल जाएंगे, ठीक है, काफ़ी क्वेश्चन। देखो किसकी वेटेज कितना है, ठीक है। देखो जैसे इसमें दुनिया के किन देशों में संघीय शासन व्यवस्था है, तो पच्चीस देशों में, ठीक है, कितने देशों में पूछा है।
तो ठीक है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया? ठीक है, भारतीय, भारत में पंचायती राज व्यवस्था को तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा उन्नीस सौ बानवे में संवैधानिक दर्जा दिया गया, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आप पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अगर आप एक लॉन्ग पढ़ोगे तो उसमें से ऐसे दो निकल जाएंगे और ऐसे तीन, ठीक है, छोटे वाले। तो ये देखो फिर किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, आप उसमें वीडियो रोक के आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यही है इसका वेटेज, ठीक है। संघ सूची में शामिल चार विषयों के नाम लिखें, तो ऐसे ऐसे संघात्मक देखो समवर्ती सूची, राज्य सूची, ठीक है, और संघात्मक शासन व्यवस्था वाले तीन देशों के नाम बताइए। तो ये सब इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन में से ही निकल जाता है। अगर आप एक लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ रहे हो तो इसमें से ही निकल जाता है, ठीक है। बोर्ड का एग्ज़ाम कोई ऐसा नहीं है कि बहुत रॉकेट साइंस वाला है, आपने अगर पढ़ा है तो आप काफ़ी अच्छा कर दोगे, ठीक है। तो वो डर होता है पहले जो बैठते हैं, ठीक है, जो पहले नहीं गए हुए देने या ऐसा है सिस्टम, तो वो उसमें डर लगता है, बाकी इसमें कोई ऐसा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये देखो कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ये लॉन्ग आ जाते हैं लास्ट में, ठीक है। तो लॉन्ग क्वेश्चन आप जितना लास्ट में करोगे उतना बेहतर है, ठीक है। अगर आपने लॉन्ग पढ़े हुए हैं, ठीक है, और आपको अच्छे से आते हैं तो पहले कर सकते हो, ठीक है। पर अगर नहीं आते और आप दूसरों में टाइम वेस्ट कर रहे हो तो वो गलती कर रहे हो आप, ठीक है। तो ये देखो तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की प्रमुख विशेषताएं, तो इसमें से ही दो क्वेश्चन निकल जाएंगे, ठीक है, देखा जाए तो। तो ऐसी लॉन्ग अगर आप पढ़ो, पहले आप शॉर्ट देखो किसकी ज़्यादा मतलब गिनती है, ठीक है, किसका वेटेज ज़्यादा है, तो उसमें लॉन्ग ढूंढो कि किस टाइप के लॉन्ग है। जैसे संघवाद किसे कहते हैं, ये देखो आप फर्स्ट देख रहे हो, तो इस टाइप के क्वेश्चन में से निकल जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.